So hi guys, welcome back to another video. इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ OnePlus 9 और 9 Pro का लेटेस्ट जो अपडेट आया है C.63 का सात सौ इक्यावन एम बी का ये अपडेट है। और इस अपडेट में दोस्तों आप लोग को क्या क्या यहाँ पे जो है बग फिक्सेस और कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं उसके बारे में। अगर दोस्तों आप एक कैमरा लवर हैं तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि कैमरा से बहुत सारा यहाँ पे चीज़ जो है बाहर निकल के आया है। सो गाइस ये जो अपडेट है ये कल से ही रोल आउट हो रहा है। सात सौ इक्यावन एम बी की ये अपडेट है। और इसमें दोस्तों अगर आप अबाउट फ़ोन यहाँ पे जाके देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों वर्जन के बारे में पूरा यहाँ पे चेंज लॉग जो यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले आप लोग को एक यहाँ पे सबसे अच्छा चीज़ मिलता है वो है अगस्त का महीना में ही आप लोग को अगस्त का जो सिक्योरिटी पैच है वो यहाँ पे दे दिया गया है। अब दोस्तों कैमरा में तीन चार चीज़ यहाँ पे ऐड किया गया है। सबसे पहले तो एक यहाँ पे चीज़ ऐड किया गया है कि आप जो है आप कैमरा से भी किसी इमेज के टेक्स्ट को आप जो है वहाँ से कॉपी कर सकते हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छे यहाँ पे अपडेट है। दूसरा यहाँ पे जो है इसमें तीन चार जो नए यहाँ पे फिल्टर है उसको यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। अब दोस्तों वो जो तीन चार यहाँ पे फीचर्स है उसका यहाँ पे नाम है रेडियंस, दूसरा यहाँ पे सेरेनिटी और तीसरा यहाँ पे इमराल्ड करके इसका जो है, है। अब दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे ऐड किया गया है जो है यहाँ पे ऐड किया गया है डुअल मोड को। एक आप जो है यहाँ पे फ्रंट कैमरा का भी यूज कर सकते हैं, दूसरा यहाँ पे सेकंड कैमरा का भी यूज कर सकते हैं। तीसरा यहाँ पे जो चीज़ यहाँ पे ऐड किया गया है वह है दोस्तों लॉन्ग एक्सपोजर। यहाँ पे फोटोज़ में पहले आप जो है एक्सपोजर का टाइम यहाँ पे नहीं सेट करते थे, लेकिन इस अपडेट के बाद आप यहाँ पे सेट कर लेंगे। अब दोस्तों इस अपडेट को अगर आपके फ़ोन में ओटीए नहीं आया है तो आप लोग मेरे लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैंने टेलीग्राम का लिंक दिया है, वहाँ से आप जाके इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बाद अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि यहाँ पे बग्स तो था वो यहाँ पे क्या था। तो सबसे पहले यहाँ पे मेजर जो बग्स था वो यहाँ पे Fingerprint का, तो उसको इस अपडेट में फुल्ली तरीका से यहाँ पे जो है चेंज कर दिया गया है, बग को यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। बैटरी परफॉर्मेंस का अगर बात करेंगे दोस्तों तो पहले से कुछ अच्छा है, लेकिन अभी भी इसमें जो है इसको चाहिए कि और इससे अच्छा हो जाए। बाकी तो बस सब कुछ यहाँ पे सही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लाते रहता हूँ।